यह कांग्रेस पार्टी हम यह पूछ रहे हैं मोडी जी लाक मनी काला धन लाके आपको पंद्रा लाक रुपे हरे गरीब के अकोंड में दालेंगे बोलके आप आप आवाज दिये हैं दस साल तो गुजर गया यह गरीब के अकोंड में नहीं है मगर आज तक एक उर्पया नहीं दालें फिरा प्राइमिनिश्टर बनाओ बोलके फिरा पुछ रहे हैं मोडी जी आप साल को दो करोड एंप्लाइमेंट के लिए आप वादा किये हैं देखते देखते दस साल गुजर गए हैं कहा है बीस करोड एंप्लाइमेंट का आपका वादा किदर गया है किसान रोजकर के क्या किये हैं देख में अभी तक ये क्राक किसानों मर गए है ये कांग्रेस पार्टी हम ये पूछ रहे हैं मोडी जी पहले आपको तो हकूमत तो हम 15 साल पब्लिक दिये हैं दस साल आपको हकूमत दिया है प्राइम निस्टर के लिए आप ये बोले दे जन्ता के लिए आपका ये था हम का ब्लाक मनि काला धन लागे आपको 15 लाक रुपे हर एक गरीब के अकोंड में दालेंगे बोलके आप आप आवाज दिये हैं दस साल तो गुजर गया ये गरीब के अकोंड में नहीं है इसमें हम ये बुच रहा है वो गरीब पब्लिक कोंड है हर एक जनता है ये सी है या ये स्टी है बी सी है मैनाइटी है और फारेंड क्लैस में भी गरीब लोगा है सुब के लिए आप खाला धन लाएंगे आप लातों बोले आप ही बोले आपका हवाज थे मगर आज तक एक रुप्या नहीं दाले फिर आप प्राइम मिनिश्टर बनाओं बोलके फिर आप पुछ रहे है अच्छा ये साल को दो करोड युवती योगं के लिए आप जाप् है हम ये कांग्रेस पार्टी रावल जी ये पुछ रहे हैं पार्लिमेंट में कई बार पुछे हैं मैं मोडी जी आप साल को दो करोड युप्लाइमेंट के लिए आप वादा किये हैं देखते देखते दस साल गुजर गए हैं कहा है बीस बीस करोड बीस करोड एम्प्लाइमेंट के आपका वादा किदर गया है फिर आप बुछ रहे हैं रावल जी ये पुछे भी मोडी जी को फिर आप फिर बुछे फिर मुकुमत देओ क्या बीस करोड बच्चों के लिए आप क्या जाब से दिये क्या वो लोगों को उसका जवाब है क्या नहीं वो जवाब नहीं है बस वो ऐसी छोड़ दिये फिर वो आपको उकुमत होना बोल रहे हैं अच्छा आज जो देश में किसानों के लिए क्या किये हैं किसान रोज कर के क्या किये हैं देश में अभी तक ये क्लाक किसानों मर गए है मगर आज तक किसी किसान का अधेश में कुछ उवाइश ने आज तक वही राहुल जी ऐई बात पुछ रहे हैं कि मैं किस देश में किसानों का हाल क्या बना दी आप आपका ये तीन तो बेरी बेरी इंपार्टन्ट है 20 करोट जाप्स किदर गए है किसानों का जो करना है वो वो कुछ किया ने अब तक वो गरीबों का जो 15 लग वो हुआ नहीं ये राहुल जी पार्लमेंट में कई बार पुछे है मगर पार्लमेंट में जो राहुल जी पुछे है कांगरस पार्टी उसका जवाबी दिये नहीं, उसके लिए कोई चिर्चा भी किये नहीं मगर राहु जी लिए को पार्लमेट में नहीं पुछना, उनका आवास नहीं सुनना चाहे थे इसलिए उनको MP को जो कुछ तोड़ा जीवोस रिशु करके आप उनको पार्लमेट में बैटने के लिए, नहीं बैटना पार्लमेट बोलके, उनको भागा निकालने का भी चाल चला है आपका राहुल जी जिते भी आपके उपर आवास जन्ता के लिए आपके लिए पुछ रिए पार्लमेट में उसका जवाब देने का आपका दम था नहीं इसलिए राहुल जी को आप पार्लिमेट में नहीं भाइट ना बोलके उनको कोट के नाप पे उनको बाहर निकालने का चाल भी चला है आपका